Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। ये क्वेश्चन पेपर है सिद्धार्थ नगर विश्वविद्यालय कपिलवस्तु का। आपको बता दूं बीए 3rd semester का पेपर चल रहे हैं इस समय, 3rd semester और फर्स्ट सेमेस्टर के। तो उसी श्रृंखला में ये 3rd semester का आपका पेपर है। बीए 3rd semester examination 2022 थे सिद्धार्थ नगर विश्वविद्यालय कपिलवस्तु का। Political science का ये पेपर है, यानी कि Rajniti shastr या राजनीति विज्ञान बोल सकते हो आप, जो कुछ भी आप उचित समझे बोल सकते हैं। Political science का पेपर है, एक शब्द में बोले तो। आपके पेपर का क्या नाम है, Political process in india, ठीक है। कोर्स कोड आपका ये दिया हुआ है, क्लियर। कोर्स कोड से उतना ज़्यादा आपको मतलब नहीं, तो परेशान मत हो उसको लेकर के। Political science में आपको पढ़ना क्या, पॉलिटिकल जो है process in India. Model paper मैंने लिखित का भी दिया था, Objective का भी दिया था। Objective वालों में पूरा का पूरा डीडीयू में फंस गया है, उसका पे-, क्वेश्चन पेपर मैंने सॉल्व करवा दिया है कल, आपने देखा होगा। और लिखित वाला भी मैंने एक पेपर, एक यूनिवर्सिटी का पेपर हुआ था सोहेल देव का, उसका भी मैंने सॉल्व करवाया था, मतलब उसका भी आप लोगों के में बहुत ज़्यादा फंसा हुआ होगा, ठीक है। और ये अब सिद्धार्थनगर विश्वविद्यालय में जो मॉडल पेपर मैंने बनाया था उससे भी फंसा हुआ होगा। तो आप सभी विश्वविद्यालय जिनकी भी परीक्षा नहीं हुई है वो इन सभी प्रश्नों को एकदम से याद कर लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा, इन सभी पेपर को सॉल्व करिए अपने घर पर बैठ करके 3 घंटे में, ठीक है, ताकि आप अपनी परीक्षा के लिए प्रिपेयर हो सके। चलिए टाइम आपको देखिए तो टाइम 3 घंटे का दिया गया था, मैक्सिमम मार्क्स आपके 75 थे, ठीक है। आपसे यहाँ पर कुछ नोट कह रहा है, आपसे नोट में कह रहा है कि, अ, जो है ऑल क्वेश्चंस आज कम, ऑल, ऑल कंपल्स आर कंपलसरी। दूसरा कह रहा है कि answer each part of the question in not more than 100 words, uh, and the remaining questions in, uh, uh, 800 words. यानी तीसरा आपसे कह रहा है कि marks, uh, marks are mentioned against, मतलब अगेंस्ट the questions. यानी आपसे यहाँ पर कह रहा है नोट हिंदी वाले देखें, पेपर हिंदी और अंग्रेजी दोनों में, तो दोनों में आप देखने का प्रयास करेंगे। सभी प्रश्न आपको करने होंगे जो पेपर में दिए गए हैं। और प्रथम प्रश्न जो दिया गया, पहला प्रश्न, उसके कई सारे भाग हैं, तो उन सभी भागों के उत्तर आपको देने हैं और उन सभी भागों के उत्तर आपको 100 शब्दों में देना है, ठीक है। और शेष प्रश्नों का उत्तर लगभग 800 शब्दों में, यानी जितने प्रश्न आपके बच रहे हैं बा-, बाकी के, उनको आपको 800 शब्दों में देना है। यानी यहाँ पर केवल दो टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं, एक तो लघु उत्तरीय और एक आपका दीर्घ उत्तरीय। क्लियर, समझ में आ रही बातें? देखिए तीसरा आपसे कह रहा है कि प्रश्नों के सम्मुख उनके पूर्णांक अंकित दिए गए, यानी कि उनके नंबर दिए गए, कितने नंबर का एक प्रश्न है। देखिए पहला प्रश्न आपका आ चुका है। पहला प्रश्न है कि answer each question of the following question, निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न का उत्तर दीजिए। 3 नंबर का एक प्रश्न है, 5 क्वेश्चन आपको करना है, 15 नंबर यहाँ से मिलेंगे, ठीक है। पहला प्रश्न आपसे पूछा जाता है, ये सिद्धार्थनगर विश्वविद्यालय का ये एक प्रकार से ये मॉडल पेपर मतलब क्वेश्चन पेपर है आपका। तो जिन अभी आपकी जो परीक्षा नहीं हुई है जिस सब्जेक्ट की, तो आप देख सकते हैं ऐसा ही पैटर्न आपका आता है क्वेश्चन पेपर का, ठीक है। देखिए फर्स्ट सेमेस्टर में भी ऐसा पैटर्न आएगा और थर्ड सेमेस्टर में भी। सेकंड सेमेस्टर में Objective हुआ था और फोर्थ सेमेस्टर में भी आपका Objective पेपर होना है, क्लियर। देखिए कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ऑफ इंडिया यानी भारत की संविधान सभा, सम-, भारत की संविधान सभा के बारे में ऑलरेडी मैंने आपको बता रखा है, आपने देखा होगा भारतीय संविधान सभा के बारे में मैंने आपको विस्तार समझाया है। क्लियर। आगे देखिए मॉडल पेपर, मॉडल पेपर नहीं, मैं महासंग्राम वीडियो की तैयारी कर रहा हूँ, जल्द ही इसकी महासंग्राम वीडियो आ जाएगी तो आप देखेंगे। बाकी इन प्रश्नों को आप नोट डाउन करके इनका, आ, रख रहिए, बाकी जब महासंग्राम वीडियो हो जाएगी या आप इनको हल कर सकते हैं। प्रश्न आपका है फंक्शंस एंड पावर्स ऑफ, अ, जो है म्यूनिसिपैलिटी यानी नगर पालिका के कार्य और शक्तियाँ बताइए। मैंने इस प्रश्न को भी बताया, ये प्रश्न भी आपका आ चुका है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, देखें भाई, role of women in India, Indian political leadership, भारतीय राजनीतिक नेतृत्व में नारी की भूमिका, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपकी परीक्षा में आ सकता है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था फंक्शंस ऑफ इलेक्शन कमीशन, निर्वाचन आयोग के कार्य, ये भी मैंने बताया था। अगला प्रश्न आप देखते हैं भारत में दबाव समूह, दबाव समूह के बारे में प्रेशर ग्रुप्स इन इंडिया, इसके बारे में मैंने बताया है। इन सारे प्रश्नों, जितने प्रश्न आपके लगभग चारों प्रश्न पूछे गए थे, मतलब पांच प्रश्न पूछे गए थे, जिनमें से प-, चार प्रश्न तो मैंने हूबहू बताए हैं, बाकी पांचवा प्रश्न में मैंने बताया है, लेकिन ये प्रश्न आपका मैंने नहीं रखा था। अगला प्रश्न आप देखेंगे तो लगभग सारे के सारे प्रश्न आपके आ रहे हैं एग्जाम में, ये मान सकते हैं आप। अगला प्रश्न आप देखेंगे डिस्कस द वेरियस चैलेंजेस जो है faced by the, uh, democratic process in India after independence. पंद्रह नंबर का ये प्रश्न है और आठ सौ, आठ सौ शब्दों में लिखना है। स्वतंत्रता के पश्चात भारत में लोकतांत्रिकरण प्रक्रिया के मार्ग में आने वाली विभिन्न चुनौतियों की विवेचना कीजिए। Chapter number one, chapter number one देख लीजिएगा मेरे प्यारे दोस्तों, यूट्यूब पर वीडियो पड़ा हुआ है चैप्टर नंबर वन, पूरा क्वेश्चन पेपर, ये प्रश्न मैंने पूरा का पूरा लिख करके आपको समझाया है, या वीडियो देख लीजिएगा। Chapter number one political science B third semester की बोर्ड पर पढ़ाया है, आप आसानी से देखेंगे, पूरा प्रोसेस आपके समझ में आ जाएगा। अथवा करके मान लेते हैं प्रश्न आपको नहीं पता किन्हीं कंडीशन में, तो अथवा करके दूसरा प्रश्न आपको दिया जाएगा, वो आप कर सकते हैं। यानी कि आप देखेंगे चाहे ये प्रश्न करो चाहे ये प्रश्न करो, ये भी आपका पंद्रह नंबर देगा और ये प्रश्न भी आपका पंद्रह नंबर देगा। आर करके यानी अथवा करके दिया गया है। देखिए प्रश्न आपका दिया गया है कि discuss the features of semi federal form of government as described in the constitution of India. Bharat के संविधान में वर्णित अर्ध संघवाद शासन की विशेषताओं की विवेचना कीजिए। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, मैंने इसको बताया भी था, मॉडल पेपर में रखा भी, तो आप इस प्रश्न को एकदम से ध्यान रख लीजिएगा और रट लीजिएगा अगर आपकी सीरीज वगैरह में मिल जाता है। बाकी मैं बताने का प्रयास और भी कर दूंगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया, देखेंगे ये भी आपका पंद्रह नंबर का ही प्रश्न है, आठ सौ शब्दों में इसको भी करना है, यानी सभी प्रश्न बाकी यानी प-, केवल पहला पांच प्रश्न जो सिद्धार्थनगर पूछे जाते हैं उन, उनके केवल आपको, आ, करते होते हैं सौ शब्दों में, और बाकी के आठ सौ शब्दों में जितने बच रहे हैं। अगला प्रश्न, throw ला-, throw the light on previous, uh, provisions and subjects added by the third and, uh, मतलब sorry Seventy, seventy three, seventy three and seventy four constitutional amendment in the constitution in India. देखिए इसके बारे में मैंने बार बार आपको बताया, भारतीय संविधान में तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन द्वारा जोड़े गए प्रावधानों और विषयों को प्रकाशित कीजिए। तिहत्तरवां संविधान संशोधन आपको पता होगा, ये संविधान संशोधन जो हुआ था तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन, ये आपका एक तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज व्यवस्थाओं से है और ये नगर पालिकाओं से है चौहत्तरवां, ठीक है। तो इसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया। तो ये पंद्रह नंबर का प्रश्न मान लेते हैं, प्रश्न आपको नहीं पता है, इसके स्थान पर आप आर करके दूसरा प्रश्न दिया गया था अथवा करके इसको आप कर सकते हैं। देखिए पंद्रह नंबर का यह भी प्रश्न है, ये critically examine the coalition politics in India, Bharat में गठबंधन की राजनीति का आलोचनात्मक मतलब विवेचन कीजिए। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न, ये भी प्रश्न आप एकदम से रट लीजिएगा, आपकी परीक्षा में आने वाला है। वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय, ठीक है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय, लखनऊ विश्वविद्यालय, इन सभी विश्वविद्यालय जिनकी परीक्षाएँ नहीं हुई हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर बिहार विश्वविद्यालय, राजस्थान विश्वविद्यालय, इन सभी में ये प्रश्न आ सकते हैं। तो आप उत्तराखंड विश्वविद्यालय, आप एकदम से रट लीजिएगा, ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है। चौथा नंबर प्रश्न आप देखेंगे, verify throw light on the major problems जो है faced in nation building and also suggest them, यानी राष्ट्र निर्माण में आने वाली प्रमुख समस्याओं पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए तथा उनके निवारण के उपायों का उपायों पर सुझाव दीजिए। देखिए राष्ट्र निर्माण में आने वाली प्रमुख समस्याएँ जैसे कि जातिवाद, क्षेत्रवाद, संप्रदायवाद, भाषावाद, ठीक है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई थी ना, यही सारी चीज़ें हैं, इसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। ये भी प्रश्न मैंने रखा था। अगला प्रश्न देखिए, और करके आपसे प्रश्न पूछा गया था। देखिए सारे प्रश्न मेरे द्वारा बताए गए आए हुए हैं, तो निश्चित तौर पर चाहे आप सिद्धार्थ विश्वविद्यालय से हैं, कपिल, मतलब किसी भी विश्वविद्यालय से आप हो, मैं बार बार सभी विश्वविद्यालय का नाम नहीं लेना चाहता हूँ, हर एक विश्वविद्यालय में लगभग और लगभग 80 से 90 परसेंट क्वेश्चंस मेरे द्वारा बताए गए मॉडल पेपर से फंसे हुए हैं। वो भी अभी तक मैंने एक ही मॉडल पेपर दिया है लिखित का भी, और लगभग दो Objective के दो दो मॉडल पेपर हो चुके हैं। तो प्लेलिस्ट में सारी वीडियोज़ है, आप सारी वीडियोज़ को देख लेंगे, निश्चित तौर पर आपके एक भी प्रश्न नहीं छूटने वाले हैं। अगला प्रश्न आप देखें, explain the role of importance of political parties in the development of Indian politics, यानी भारत में राजनीतिक दलों की भूमिका और महत्व बताइए। ये भी मैंने बताया है और ये भी प्रश्न आपका आ गया और बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, एकदम से ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न पांचवा नंबर आपसे पूछा गया था, evaluate the impact of caste politics in India, Bharat में जाति की राजनीति के प्रभाव का मूल्यांकन कीजिए। That is most important questions in this video. बहुत बढ़िया प्रश्न है और बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा की दृष्टि से भी, और यह इस पेपर का भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको एकदम से ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न आप देखेंगे, और करके आपको प्रश्न दिया गया है, अगर वो प्रश्न नहीं पता तो इसके स्थान पर आप ये प्रश्न कर सकते थे, ठीक है। ये प्रश्न आपसे था कि वेरी जो है verify mention the suggestion of various committees constituted on electoral reforms in India. Bharat में चुनावी सुधार पर गठित विभिन्न समितियों के सुझावों का संक्षिप्त उल्लेख कीजिए। कई सारी समितियां हैं, बलवंत राय मेहता समिति या फिर तमाम सारी अन्य समितियां हैं जो कि इससे रिलेटेड हैं। तो इसको मैंने ऑलरेडी जो है प्रश्न रखा था, लेकिन इसकी व्याख्या मैंने नहीं बताई है। तो मैंने बताया था कि इन प्रश्नों को पढ़ लीजिएगा। अगर आप में से सभी ने पढ़ा था जो मैंने मॉडल पेपर में प्रश्न बताए हैं, तो निश्चित तौर पर एक भी प्रश्न आपका नहीं छूटा होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। Rajniti shastr का क्वेश्चन पेपर ये डी डी यू यूनिवर्सिटी का था। ये क्वेश्चन पेपर मैंने सॉल्व करवाया है और जो डी डी यू वाले हैं वो देख सकते हैं। दो सौ एक का यानी पेपर वन का सॉल्व हो गया, Political process in india का, ठीक है। चालीस प्रश्न Objective के पूछे गए थे, चालीस के चालीसों आपके द्वारा, मतलब जो मैंने मॉडल पेपर दिया था अपने चैनल पर उसी से पूछे गए। तो आप सभी लोग क्या करेंगे, आप सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और इस वीडियो को सभी दोस्तों तक अपने पहुंचा दीजिए ताकि सभी लोग इन प्रश्नों को तैयार कर लें और अपनी परीक्षा में उत्तीर्ण करें, अच्छे अंक प्राप्त करें और टॉप करें। ओके, चलें, तो इस प्रकार से आपके समझ में सारी चीज़ें आ गई। धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी लोगों को, लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और आपको बता दूं कि जो है, अ, एजुकेशन का जो वीडियो है, एजुकेशन का महासंग्राम वीडियो आपका आज लाइव हो रहा है, आप सभी लोगों ने देखा भी होगा उसको। तो आज आप लोगों ने अगर नहीं देखा तो देख लीजिएगा उसको, ठीक है। रात के आठ बजे से लाइव क्लास आपकी हो रही है, तो आप लोग मतलब आ, हो रही है, हो रही थी, आप लोगों ने देखा भी होगा शायद उसको, ठीक है। तो बहुत महत्वपूर्ण वीडियो हुआ है, आप तो उसको ज़रूर देखिएगा। ओके, धन्यवाद। Rajniti shastr का यह वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है आपका, ये भी वीडियो देख लीजिएगा, आपके लिए भी महत्वपूर्ण है। क्लियर? तो आप किसी भी विश्वविद्यालय से हैं, आप सारे जो क्वेश्चन पेपर मैं सॉल्व करवाता हूँ उसको जरूर देखें, क्योंकि आपके विश्वविद्यालय के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा। Good night, I love you. और आपको बता दूं कि मैंने ये पेपर सॉल्व तो नहीं करवाया है, ये जो लिखित वाला है, लेकिन इसका मैं महासंग्राम वीडियो दूंगा, उस दिन मैं विस्तार से हर एक पॉइंट पर चर्चा करूंगा। और अगर आपको इन सभी के सॉल्व चीज़ों को चा-, जानना है तो आप प्लेलिस्ट में चले जाइए और वीडियोज़ को हमारे देख लीजिएगा। ओके, धन्यवाद।